So guys, खत्रो की गलाडी सीजन 14 में शिलपा शिंदे और कृष्णा शिंदे और कृष्णा शिंदे को री एंट्री मिल रही है मगर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट हमें देखने को मिलेगा और शो के मेकर्स इन दोनों को क्यो बला रहे हैं चले इस वीडियो के अंदर जानते हैं So guys, जैसा कि हमने खत्रो की गलाडी सीजन 14 के प्रोमो वीडियो में देखा कि कृष्णा शिंदे इन दोनों को खत्रो की गलाडी सीजन 14 में री एंट्री मिल रही है और ऐसा पता चला है कि इस सीजन खत्रो की गलाडी की टीरपी काफी रो है और अब शो के मेकर्स ने ये डिसाइड किया है कि वो शो को थोड़ा एक्स्टन करना चाहते हैं जिसके लिए अब शिल्पा शिंदे और कृष्णा शौफ को दुबारा बुलाया है क्योंकि इन दोनों से शो के अंदर एक fun element अएड हो रहा था मगर यहाँ पर एक twist आता है कि शो के मेकर्स ने तो इन दोनों को बुलाया है मगर किसी एक को ही खत्रो की गलाडी सीजन 14 में re-entry मिलेगी और जैसा कि हमने प्रोमो वीडियो में देखा कि यह दोनों एक जुतरे को बीट करने के लिए एक टास्क करेंगे जो की एक underwater टास्क है और देखने में तो यह टास्क काफी खतरनक लगता है और जो भी contestant इस टास्क को सबसे अच्छा परफॉर्म करेगा उसको खत्रो की गलाडी सीजन 14 में re-entry मिल जाएगी एजन वाइल काट कंटेस्टन तो गैस आपको क्या लगता है कि आप इन दोनों में से किसको एजन वाइल काट कंटेस्टन दुबारा खत्रो की खिलाडी में देखना चाहोगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए